हाई गाईज वेलकाम बेक टू माई चैनल एक्चुली यह जो वीडियो है मैं एक छोटा सा रिव्यू मतलब यूकांसे की ओनार्शिफ रिव्यू देने वाला हूं मेरे पांच का अल्मोस्ट एक साल दो माईने हो गया मेरा गारी को और मैंने लगभग चला लिया 6108 मैंने नहीं चलाया गारी को बट हाँ एक्सपीरियेंस जो है मैं कुछ मतलब सिया कर सकता हूं इतना है एक्सपीरियेंस मेरे एंड वान तिंग इसमें मतलब एक साल दो माईने पर अल्मोस्ट मेरे को एक बार जो है छोटा से एक्सिडेंट भी हो गया उसका भी मेरा वीडि और थार्ट जो सर्विस है उसमें जो इंजिन ओयल का मतलब यह जो चीज आता है उसमें मैंने एमसी करवा लिया था एक्सपीरियेंस अगर मैं एक ही चीज बोलूंगा अगर थार्ट शर्विस आप करवा रहे हो तो जाके नॉर्माल सा करवा लेना कोई दिक्कत नहीं है मेरे को जो एमसी है एमसी पर अल्मोस्ट 4300 का यह 3 या 200 के आसपास का बील आया था लेकिन अगर आप नॉर्माल सर्विस करोगे जो इंजिन ओयल चेंज या विल एलाइमें बैलेंसिंग और अलसो जो ओयल फिल्टर का आता है यह सब मिला के भी आपका नियाली 3000 के आसपास बील आएगा लेकिन अगर एमसी करवा लोगे तो फाल्तु का 1000 रुपिया जादा लगेगा हां उसमें एक बेनिफिट यह है जो मलब थार्ट सर्विस के 6 माईने के बाद आपको एक फ्री चेकप मिलेगा वाशिंग जो नॉर्माल सा एक फार्ट यह सेकंड सर्विस पर होत इसमें जरुड़त यह मुझको तो नहीं लगदा है अगर हापका गारी ज्यादा चलता है नियाली एक माईने पर दो-तीन हाजार तो आपको डेफिनेटली ओए-मसी कर वा लेना चाहिए लेकिन अगर उतना नहीं चलता है तो मैं तो यह रेकॉमेंडेट नहीं करूंगा सो अभी जो है अभी यह बात पर आता है टाटा का जो जो चीज है एक्शली जो है मेरा यह गारी का मनलब जो है मैंने एडवेंचर विद रिदिम पैक निया था इसका मनलब टाटा आप बोल सकते हो जो यही मनलब सब यूट्यूबर बोलता है जो यह जो है यह वैलू फोर आपको जो 7-inch का Android Auto Apple CarPlayer Harman का music system मिलता है 4 power window है यह चीज है डियार में जो है वाइपार डीफोगार कुछ भी नहीं मिलेगा उसके अलाबा जो चीज है सब ठीक है इधार आपको auto AC भी नहीं मिलता है बट हाँ auto AC का उतना कुछ जरूरत नहीं है तो यह सब चीज जो है ठीक ठाक है टाटा का जो सर्वीस भी है मतलब सर्वी सेंटर में हाला कि आभी तो टीसी मोटोस पर कर रहा हूं और फ्यूचर में भी करूंगा ठीक ठाक है सर्वीस उतना कोई दिक्कत नहीं है बट एक चीज मतलब मैं टीसी मोटोस पर करता हूं टाटा का लेकिन दूसरे दूसरे सर्वीस सेंटर से भी मुझको कॉल आता है जैसे मेरे पास आके करिए ऐसा यह चीज मुझका अच्छा नहीं लागता है क्यूंकि सब ट टाइम था उस टाइम पर भी सेम चीज हो आता दूसरे दूसरे सर्वीस सेंटर या सोरूम से कॉल आ रहा था जो सैर मेरे कोटे संदेखिये कम है मेरे से कर बाली जीए तो ऐसा हलाकि मैंने जो है ऑनलाइन पर किया था पॉलिसी बजाज से वहां पर सबसे एफेक्टिव प् मैं अभी भी बोलूँगा मेरे पास टाटा पांच है तो इसके लिए मैं मेरा गारी का बुरा ही नहीं करूँगा ऐसे नहीं है जो जो चीज बुरा है मैं बोलूँगा सो मतलब क्वालिटी इश्यू है हां लेकिन जो पॉजिटिव चीज है कि इसका बील क्वालिटी मतलब बढ़िया है जबर्दस है उसका मैं ने आप बोल सकते हो मतलब मैं एक्स्पिरियेंस कर भी लिया है जो मेरा एक छोटा सा एक्सिडेंट हुआ था पीछे से आके ट्रा एक इश्यू मुझे को मिला है क्वालिटी रिगरिंग वो चीज मैं बाद में बोलूंगा बाद आभी के लिए ठीक थाग है मतलब मैं इंजिन ओयल आभी जो है थार्ट सर्विस पे चेंज किया अभी माइलेज ठीक थाग दिखा रहा है अभी देखो इधर है 14.5 दिखा र अगर मतलब ठीक ठाक से मैं चलाओंगा तो नियली सेवेंटीन टू नाइटीन के बीच में जो है मैलेज देता है मेरा गारी अगर मतलब कोई भी अगर मतलब जरुवत परे तो मैं एक माइलेज का जो है जो फुएल एफिसेंसी का अब बोल सकते हो मैं वीडियो दूंगा इसके लिए जो है मेरा गारी का फूल टैंक नहीं करूंगा बाद में करूंगा थोड़े थोड़े दिन के बाद अभी 6100 किलोमेटर तक जो है इंजिन ठीक मतलब सब कुछ ठीक है कोई भी दिककर नहीं है एक ही चीज है क्वालिटी में इशु है पेंट क्वालिटी में इशु है और आप पोल सकते हो जीदा जीदा जो पूडिंग का जो चीज है उदर उदर भी कोई-कोई जैगा इशु ह है और एक चीज पांच में एक्शुली थी सिरिंडर इंजिन है तो पावर में भी थोड़ा सा लैग आता है जाब आप इनिशियल पे गारी को खिचते हो तो उस टाइम पे नहीं तो हाई स्पीड पे ठीक टाख है अगर मतलब 80-90 अगर आप पकल लोगे तो उस टाइम पे अगर जलेगा लेकरे तो तो अगरेना 120-110 थीक टाख है उसके बात गारी को इंजिन में जो एक स्ट्रेस आता है वह आपको फील होगा जहां गारी का इंजिन मतलब स्ट्रेस अं ले रहा है ले रहा है तो इस विज दा इन्ग नहीं तो है सब कुछ ठीक टाख है सो यह और एक जो है क्वालिटी इशु मैं एक बड़ दिखा रहा हूं अलाकि यह जो मेरा युकांसे की रियाड जो बूट है यह चेंज हुआ है फिल भी देखो इधर का जो है क्वालिटी इशु हुंड़ा या आइक गेज मारूती पे यह चीज नहीं मिलेगा आप यह आता है so this is the thing मतलब आभ यह बोल सकते हो कोई भी कमपानी एकदम जो है 100% you can say की एक्जेक्ट पर्फेक्ट नहीं होता है किसी ना किसी कमपानी में कोई ना कोई इसु है जैसे मारूती पे जो है बिल क्वालिटी का इसु है so this is the thing so yeah thank you explorer rider signing off अगर किसी चीज का कोई भी तो कॉमेंट में करिए मैं जल्दी से जल्दी रिप्लाइ करने का कउशिश करूंगा so yeah thank you explorer signing off